हेलो एवरीवन, मेरा नाम है हर्षित, स्वागत है आपका मेरे चैनल harshit ki padhai में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं English flamingo class twelve C B S E का chapter number six, which is the poet and pancakes. ठीक है, सब्जेक्ट इंग्लिश की flamingo बुक है जो, उसका चैप्टर नंबर सिक्स जिसका नाम है poets and pancakes. आज की इस वीडियो में हम इसी चैप्टर को पढ़ने वाले हैं। गाइस सिर्फ पढ़ाऊंगा नहीं, प्लस बीच में थोड़े से फन, ठीक है, जोक्स भी ऐड करूंगा। प्लस जो आप अपनी आसपास की डेली ज़िंदगी में देखते हैं ना कि, कि ये कैसे होता है, कोई मेकअप लगा रहता है इतना सारा, है ना, लड़कियां बहुत सारी खूबसूरत दिखती हैं, और तो सब कुछ रिलेट करके मैं आपको पढ़ाऊंगा, बोर नहीं होने दूंगा। ठीक है, शुरुआत करते हैं। शुरुआत का पार्ट थोड़ा सा बोरिंग होगा, ऑथर वगैरह के बारे में जानना होगा, कोई बात नहीं, इसको भी निपटा लेंगे। गाइस इस चैप्टर के ऑथर जो हैं, इनका नाम आप याद रखना, अशोका मित्रन इस चैप्टर के ऑथर हैं। अशोका मित्रन बेसिकली थे कौन, ठीक है, ये तमिल राइटर्स रहे थे पहले के टाइम पे, ठीक है, प्लस ये जेमिनी स्टूडियो में काम करते थे। अब ये जो चैप्टर है पूरा का पूरा, इसमें ऑथर ने यही बताया कि वो जेमिनी स्टूडियो में काम करते थे, ठीक है, वहाँ का स्टाफ कैसा था, क्या क्या काम होता था, वो सारी चीज़ बताई है उनने, ठीक है। अब ये जेमिनी स्टूडियो में ऑथर अशोका मित्रन काम करते थे, तो एग्जैक्टली ये काम क्या करते थे, देखो, to cut out newspaper clippings, ठीक है, न्यूज़पेपर के छोटे छोटे पार्ट्स को, आ, बहुत सारे होते हैं ना इंपॉर्टेंट, उनको क्लिपिंग्स बोलते हैं, मतलब उनको काट लेना छोटा सा part, on a wide variety of subject and store them in file, और फाइल में स्टोर कर लेना। जैसे कि लेट से ये पूरा का पूरा अखबार है, का अखबार का फ्रंट पेज, आपकी इतनी जगह में फोटो आ गई कि भाई आप तो टॉपर बन गए, ठीक है। अब आप क्या करोगे <laughs> क्या करोगे, आपका फोटो लगाया लिखा है टॉपर बनोगे, आप अखबार में से इतना पार्ट काट लोगे और जाके आपकी एक जो छोटी सी कॉपी होगी या कोई फाइल होगी उसमें जाके वो लगा लोगे, फिर सबको दिखाओगे, देखो भैया मैं टॉपर बना था, जिंदगी भर दिखाओगे ना सबको। तो वही इनका काम था, न्यूज़पेपर में जो काम की चीज़ें हैं उनको काटना और फाइल में स्टोर करना। अब ये जो पूरा चैप्टर है पोइट एंड पैनकेक्स, ये बेसिकली एक किताब है my years with boss, ठीक है, इसी का एक एक्सट्रैक्ट है, मतलब इसी में से सारा का सारा ये चैप्टर निकाला गया है, ठीक है। तो इस चीज़ को आप ध्यान रखना, एक ऑटोबायोग्राफिकल नोट है, अशोका मित्रन ने अपनी स्टोरी बताई है, वो जेमिनी स्टूडियो में कैसे काम करते थे, कौन कौन था, क्या क्या। शुरुआत करते हैं गाइस इस चैप्टर की और थोड़ा सा इंटरेस्टिंग बनाएंगे इस चैप्टर को। सबसे पहले जेमिनी स्टूडियो ये कहाँ लोकेटेड था, कब बना था, उसके बारे में जानते हैं। देखो गाइस, जेमिनी स्टूडियो चेन्नई में लोकेटेड था। ऑथर बता रही है सारी चीज़ कि चेन्नई में था ये और नाइनटीन फोर्टी में ये बना था, और इसके फाउंडर है एस एस वासन, ये नाम याद रखना, इसके फाउंडर कौन है, S S Vasan. All right, हाँ ठीक है, जेमिनी स्टूडियो को ये चीज़ें याद करने वाली है भाई, इसमें क्या ही मजे हैं, कोई बात नहीं। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं पैन केक की। बहुत सारे बच्चे सोचेंगे भैया पैन केक ये क्या है, ये है एक ब्रांड का नेम, ठीक है। जैसे कि आप लोग होते हैं ना अपनी गर्लफ्रेंड को इम्प्रेस करने के लिए, भाई साहब मैं तो ब्रांड के कपड़े पहनता हूँ <laughs> मैं तो एप्पल का फ़ोन यूज करता हूँ, एप्पल का क्यों फ़ोन यूज करते हो, ब्रांड है भाई साहब, राइट। तो ऐसी पैन केक एक ब्रांड का नेम है, ठीक है। अब भैया कोई जूते चप्पल के ब्रांड का नेम नहीं है ये, बेसिकली जो आपके मेकअप के प्रोडक्ट आते हैं ना, उन्हीं के ब्रांड का नेम है। जैसे फेयर लवली वगैरह आपने देखा होगा, मेकअप करने के लिए लोग यूज करते हैं, <laughs> राइट। तो ये ब्रांड नेम है पैनकेक, ठीक है, makeup brand name, all right. अब यहाँ नीचे देखो, यहाँ पे कुछ नाम लिखे हैं, थोड़े से ऊटपटांग लगेंगे आपको, जैसे ग्रेटा गार्बो, मिस गोहर, ठीक है, Vyjayanthimala also have used it, ठीक है, इन लोगों ने इनको यूज किया था। बेसिकली जितने भी नाम मैंने अभी लिए, ये एक्ट्रेस थे पुराने ज़माने में, ठीक है, मतलब ये पहले एक्ट्रेस थे पुराने टाइम में, ठीक है। तो इसमें इन, इन सभी लोगों ने इस ब्रांड का यूज़ किया है। बट आगे देखो क्या लिखा है, but Rati Agnihotri may not have even heard of it. ये जो राती अग्निहोत्री हैं, इन्होंने ये ब्रांड यूज़ नहीं किया, अरे सुना तक नहीं इस ब्रांड के बारे में। क्यों नहीं सुना? क्योंकि ब्रांड खत्म हो गया। गाइस जैसे आपने देखा बहुत सारी कंपनीज आती हैं, नई नई ब्रांड आते हैं, अपने प्रोडक्ट लॉन्च करते हैं, सभी लोग उनको यूज़ करते हैं, बट कुछ टाइम बाद कंपटीशन बढ़ जाता है, नए प्रोडक्ट आते हैं या उसकी क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं रहती, प्राइस बढ़ जाते हैं, तो हम फिर दूसरे ब्रांड की तरफ चले जाते हैं। तो वैसे ही ये पैनकेक एक ब्रांड का नेम हुआ करता था पुराने टाइम में, ठीक है, बहुत सारे लोग उसको यूज करते थे, सभी एक्ट्रेस, बट उसके बाद धीरे धीरे ये ब्रांड खत्म हो गया, ठीक है। तो ये नाम लिखे हैं भाई साहब, आप याद करना चाहें कर सकते हैं। नेक्स्ट हमें पढ़ना है भाई साहब मेकअप रूम के बारे में। देखो गाइस ये चैप्टर ना थोड़ा सा ऐसे ही है, मतलब ऑथर बताते जा रहे हैं भैया पूरा जेमिनी स्टूडियो के बारे में। देखो अभी हमने समझ लिया जेमिनी स्टूडियो कहाँ लोकेटेड था, क्या था, बहुत सारी चीज़। पैन केक के बारे में समझ लिया, ठीक है, पोइट एंड पैनकेक चैप्टर का नाम ही था, तो पैनकेक क्या होता है। अब गाइस जो जेमिनी स्टूडियो था उसके मेकअप रूम के बारे में ऑथर ने सारी चीज़ बताई है, मेकअप रूम के बारे में, ठीक है। तो सबसे पहले तो मेकअप रूम की लोकेशन क्या थी, कहाँ पे था, तो was in the upstairs of a building Robert Clive stable. देखो घोड़े रहते हैं स्टेबल में, अस्पताल क्या बोलते हैं उसको, ठीक है, स्टेबल्स में रहते हैं घोड़े। तो रॉबर्ट क्लाइव का एक स्टेबल था, ठीक है, उसी के ऊपर जो बिल्डिंग थी, ठीक है, वहीं पे था मेकअप रूम। गाइस ऐसे समझ लो ये बड़ी सी एक बिल्डिंग है, ठीक है, नीचे यहाँ पे घोड़े रहते हैं, हॉर्सेस, ठीक है, और यहाँ पर आपका है पूरा का मेक पूरा मेकअप रूम, ठीक है। तो यहाँ से आप सीढ़ियों से आओगे ना ऊपर चल के, तो ये मेकअप रूम यहाँ पे, समझ गए, इस तरीके से था। बाकी दिखता कैसे था, बिल्कुल हेयर कटिंग सैलून जैसा, जैसे आप बाल कटा कटाने जाते हो ना, बहुत सारी सामने लाइट लगी होती है, बड़ा सा शीशा रखा होता है, उसमें आप अपना मुंह देखते हो कैसा लग रहा हूँ, <laughs> राइट, ऐसा ही दिखने में था ये पूरा का पूरा मेकअप रूम। उसमें बहुत सारी लाइट्स भी लगी हुई थी, ठीक है। लेकिन यहाँ पर जो सारी की सारी लाइट लगी थी, ये सारी की सारी इनकैंडेसेंट लाइट थी, मतलब बहुत ज़्यादा हीट एमिट करती थी, ठीक है। पहले के टाइम पे जो बल्ब आते थे बहुत ज़्यादा हीट एमिट करते थे, अब तो अब तो एल ई डी बल्ब आने लगे तो उनसे हीट नहीं निकलती थी ज़्यादा, बट पहले पहले के टाइम पे बल्ब वगैरह चलते थे ना, तो कुछ वैसी लाइट्स थी जो कि बहुत हीट एमिट करती थी। ऑथर बताते हैं कि वहाँ पर जो एक्ट्रेस थी भाई साहब, बहुत सारा बहुत सारा मेकअप लगाए रहती थी चेहरे पे, ठीक है, और सामने इतनी सारी लाइट चल रही होती थी, बेचारों को बहुत पसीना आता था भाई साहब, बड़ी दिक्कत होती थी। तो सोच के देखो भाई, गर्मियों का मौसम है, सामने इतनी सारी लाइट चल रही, उनसे हीट निकल रही है काफ़ी ज़्यादा, ठीक है, और तुम भाई पसीने में हने पड़े हो, तो कुछ वैसा ही है।
ठीक है। उसके बाद ऑथर बताते हैं कि सबसे पहले यहाँ का हेड कौन था, एक बंगाली थे, ठीक है, एक बंगाली थे जो पूरा मेकअप रूम था उसको संभालते थे, लेकिन बाद में उन्होंने लेफ्ट कर दिया, मतलब छोड़ दिया जेमिनी स्टूडियो। क्यों छोड़ दिया? क्योंकि वो फेमस हो चुके थे। तो ध्यान रखेंगे गाइस, मेकअप रूम कहाँ पे था? हाँ, घोड़े रहते थे स्टेबल्स में, उसके ऊपर था मेकअप रूम, ठीक है। हेयर कटिंग सैलून जैसा दिखता था और बहुत सारी उसमें लाइट्स लगी थी जो जिनमें से बहुत ज़्यादा हीट निकलती थी क्योंकि वो इनकैंडेसेंट लाइट थी, ठीक है। तो इसका आप ध्यान रखेंगे। सबसे पहले मेकअप रूम के हेड कौन थे? एक बंगाली थे, बट उन्होंने छोड़ दिया। क्यों? क्योंकि क्योंकि वो फेमस हो गए थे, तो आप वो काम क्यों ही करेंगे यहाँ। बंगाली हेड थे, जब उन्होंने छोड़ दिया उसके बाद कौन आए? एक महाराष्ट्रियन आए, ठीक है। पूरा का पूरा मेकअप रूम, मेकअप डिपार्टमेंट था उसको संभालने के लिए, और इनके नीचे बहुत सारे लोग काम करते थे, ठीक है। असिस्टेड बाई ये नाम लिखे हैं, ठीक है। दरबार एक कन्नड़ का कोई था, ठीक है, एक आंध्र का कोई था बंदा, ठीक है, और मद्रास इंडियन क्रिश्चियन थे बहुत सारे लोग, ठीक है, एंड एंग्लो बर्मीज, ठीक है, और बहुत सारे लोकल तमिल्स भी थे जो इनके नीचे काम करते थे। देखो गाइस, होता क्या है, बड़ी बड़ी कंपनीज होते हैं, जैसे कि कोई मैनेजर है तो मैनेजर के नीचे बहुत सारे एम्प्लॉय काम करते हैं, एक सी ई ओ होता है, सी ई ओ के नीचे बहुत सारे मैनेजर्स काम करते हैं, मैनेजर्स के नीचे और लोग होते हैं, सुपरवाइजर्स होते हैं, राइट। तो एक पूरा पूरा एक हायरार्की सिस्टम बना होता है। स्कूल में देखा होगा तुमने, प्रिंसिपल है, ठीक है, प्रिंसिपल के नीचे बहुत सारे लोग काम करते हैं, ठीक है, हेड होता है कोई, उसके बाद फिर टीचर्स होते हैं अलग अलग सब्जेक्ट के, तो वैसे ही पूरा का पूरा था यहाँ पे, ठीक है। लेकिन मैन यहाँ पे हेड कौन था? एक महाराष्ट्रियन थे, उनके नीचे सारे लोग काम करते थे जो मैंने आपको बताया, ठीक है। और नेशनल इंटीग्रेटेड मेकअप मैन, ठीक है, इससे इनको जाना जाता था। क्यों? क्योंकि सब लोग साथ मिलके काम करते थे, ठीक है, लोग एक दूसरे का सपोर्ट करते थे, एक साथ काम करते थे। नेक्स्ट हमको थोड़ा सा रॉबर्ट क्लाइव के बारे में पढ़ना है, ठीक है, जिनकी बिल्डिंग थी उसी में तो था मेकअप रूम, तो इनके बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। सबसे पहले तो इनकी बहुत सारी बिल्डिंग्स थी चेन्नई मद्रास में, ठीक है, okay. Next, fighting some impossible battles in remote corners of India, ठीक है, इन्होंने बहुत सारे पहले के टाइम पे इन्होंने बहुत सारे युद्ध लड़े, ठीक है, ऐसी ऐसी जगह पे जाके लड़े जहाँ पर जाना पॉसिबल नहीं होता था, ठीक है, remote corner areas of India लिखा है ना जो, ठीक है। तो रॉबर्ट क्लाइव के बारे में आप ध्यान रखेंगे। पहली चीज़ ये कि इनकी एक बिल्डिंग थी, उसके सबसे नीचे था हमारा स्टेबल जहाँ पर घोड़े रहते थे, और उसके ऊपर था मेकअप रूम, किसका? जेमिनी स्टूडियो का, ठीक है। और एक चीज़ इनका और याद रखेंगे गाइस कि इन्होंने बहुत सारे युद्ध लड़े, ऐसी ऐसी जगह पे जाकर लड़े जहाँ पे जाना पॉसिबल नहीं होता था। उसके बाद इन्होंने शादी कर ली किससे? एक नौकरानी से, ठीक है, कहाँ पे करी? सेंट मैरी चर्च में, ठीक है, इन फोर्ट जॉर्ज इन मद्रास, ठीक है, जगह इन्होंने एक नौकरानी से शादी कर ली। अब गाइस देखो, ये मेकअप डिपार्टमेंट था जो कि पूरा का पूरा मेकअप करता था। अब ऑथर इनके बारे में क्या सोचते हैं वो बताते हैं गाइस, ठीक है। ये देख रहे हो आप, मेकअप पूरा का पूरा लगा हुआ है। अब हमें ऑथर के विचार पता चलेंगे मेकअप के बारे में। होता ना, देखा है बहुत सारे लोग कहते हैं यार कि लड़कियां मेकअप कर लेती हैं कितनी खूबसूरत लगती हैं। कुछ लोग बोलते हैं मेकअप करके तो भाई भूतनी जैसी लगने लगती है, एकदम पागल टाइप की। <laughs> ऑथर भी कुछ ऐसे ही सोचते थे। देखो ऑथर क्या सोचते थे, आ, देखो first point, gang of nationally integrated makeup man could turn any decent looking person into a, ये आगे लिखा है, मैं बता दूंगा क्या कहना चाह रहे थे, ठीक है। देखो गाइस, ऑथर कहते हैं कि जो मेकअप डिपार्टमेंट था पूरा का पूरा नेशनली इंटीग्रेटेड मेकअप मैन जिसको बोला जा रहा है, ठीक है, वही पूरा का पूरा मेकअप डिपार्टमेंट जो था, ये किसी भी एक अच्छे खासे, ठीक है, एक अच्छे खासे डिसेंट लुकिंग पर्सन को एकदम मॉन्स्टर जैसा बना सकते हैं, ठीक है, इसका मुंह लाल हो एकदम, तुम देख के डर जाओ। तो कुछ ऐसा ही सोचते थे, ठीक है। तो बता रहे हैं कि और कि मेकअप डिपार्टमेंट किसी भी एक डिसेंट लुकिंग पर्सन को जो भाई सीधा साधा अच्छा खासा दिख रहा हो उसको एकदम मॉन्स्टर जैसा बना सकते हैं, ठीक है। किसके द्वारा? क्योंकि देखो with the help of truck loads of pancakes and number of other locally made potions and lotions, मतलब वही बता रहे हैं। पैनकेक देखो ब्रांड नेम था ना, मैंने आपको बताया था, ठीक है। तो उसके प्रोडक्ट आते थे भाई ट्रक भर भर के, कहाँ पे? जेमने स्टूडियो में, और वही यूज होता था मेकअप के लिए। तो ऑथर वही बताते हैं कि भाई साहब ट्रक में भर भर के जो मेकअप का सामान आता था पैनकेक ब्रांड का, ठीक है, और भी बहुत सारे लोकल मेड लोशंस पोशंस, इनके द्वारा भाई किसी भी एक डिसेंट लुकिंग पर्सन को ना मॉन्स्टर टाइप का बना देते हैं ये मेकअप डिपार्टमेंट वाले, ठीक है। Second, suppose the sets and studio lights needed the girls and boys to be made, मतलब वो ये बोल रहे हैं, ऑथर बस यही बोल रहे हैं कि भाई किसी भी साधारण आदमी को जो अच्छा खासा दिख रहा हो उसको मतलब एकदम अगली बना देते हैं, एकदम गंदा दिखने वाला बना देते हैं मेकअप डिपार्टमेंट वाले। कहते हैं अब जरूरी भी है, ठीक है, ताकि वो प्रेजेंटेबल हो मूवी में, ठीक है, in order to look presentable in the movie, ताकि मूवी में वो अच्छा दिखे, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग, ठीक है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट याद रखेंगे, उस जेमने स्टूडियो चलता था उस टाइम पर इंडोर शूटिंग, मतलब जो होती ना स्टूडियो के अंदर शूटिंग, समय पे मेनली इंडोर शूटिंग ही होती थी स्टूडियो के अंदर, फाइव परसेंट होती थी केवल आउटडोर शूटिंग, ठीक है, मतलब बाहर जाके। अब तो आउटडोर ही चलती है ज़्यादातर, आप बाहर देखेंगे भाई हरी हरी घास डली है वहीं हो रही है, मतलब अलग अलग जगह, ठीक है। लेकिन पहले के टाइम पे इंडोर शूटिंग होती थी, पीछे हरे कलर का पर्दा वगैरह लगा के फिर बैकग्राउंड चेंज कर दिया जाता था, ठीक है। वैसे मैं भी वीडियो एडिटर हूँ तो मुझे पता ही सारी चीज़ कैसे क्या होती है, ठीक है। तो बता रहे हैं कि उस समय पे इंडोर शूटिंग ही होती थी, केवल पाँच परसेंट ही लगभग आउटडोर शूटिंग होती थी। नेक्स्ट हमको पढ़ना है strict hierarchy in the makeup department. Hierarchy क्या होता है, जैसे आपने स्कूल में देखा होगा, पहले प्रिंसिपल होते हैं आपके, ठीक है, या प्रिंसिपल के बाद में भी कुछ स्कूल्स में हेड होते हैं, ठीक है, और हेड के नीचे बहुत सारे टीचर्स काम करते हैं, राइट। तो ये पूरा हायरार्की बना हुआ होता है, ठीक है। प्रिंसिपल के प्रिंसिपल के ऊपर भी एक फाउंडर होते हैं जिनका स्कूल होता है, ये आपने सारी चीज़ देखी होगी, राइट। तो यही हायरार्की मेकअप डिपार्टमेंट में हुआ करती थी जेमने स्टूडियो में, ठीक है। फर्स्ट पॉइंट, जब चीफ मेकअप मैन, एक चीफ मेकअप मैन हुआ करता था जो कि मैन एक्टर एंड एक्ट्रेस होते थे ना, उनको अगली बनाता था <laughs> मतलब समझ जाओ पागल जैसा बनाता था, ठीक है। ऑथर बस ये बोल रहे हैं, बाकी पता ही है मेकअप से कुछ लोगों को अच्छा लगता है, कुछ लोगों को बुरा लगता है, तो ऑथर के अपने व्यूज थे यार, ठीक है, क्या वो सोचते हैं मेकअप के बारे में। एक तो भैया सीधी सी बात है, सबसे ऊपर था चीफ मेकअप मैन जो कि चीफ एक्टर एक्ट्रेस का मेकअप करता था, ठीक है। मैन एक्टर एक्ट्रेस हो जैसे सलमान खान भाई साहब, वो तो हीरो है, तो उसका चीफ मेकअप मैन मेकअप करेगा, राइट, तो ऐसा होता था। Second, his senior assistant the second hero and heroine, मतलब उसके नीचे जो था चीफ मेकअप मैन का, चीफ मेकअप मैन का जो जूनियर था उसके जो नीचे था, ठीक है, सीनियर असिस्टेंट को बोला जा रहा है, वो सेकंड हीरो एंड हीरोइन को मेकअप करता था। उसके नीचे एक जूनियर असिस्टेंट था जो कि मैन कॉमेडियन का मेकअप करता था, और सबसे लास्ट में एक ऑफिस बॉय था। ऑफिस बॉय के बारे में अभी मैं आपको पढ़ाऊंगा, बहुत मस्त है ऑफिस बॉय, भाई साहब बंदा है भाई साहब ये बहुत मस्त, ठीक है। ये करता था क्राउड मेकअप का, ठीक है। अब जैसे कोई आपने गाना वगैरह सुना होगा भाई, ये रहा अपने मैन हीरो, ये अपने मैन हीरो हैं, ठीक है, इनके साथ इनके दोस्त हैं ये, ठीक है। तो ये तो सबसे मैन है, उसके बाद सेकंड नंबर पे ये, और बहुत सारी भीड़ खड़ी रहती है, वो भी नाच रहे होते साथ में, देख रहे होते। तो भाई साहब जो मैन चीफ मेकअप मैन है वो वो मैन एक्टर एक्ट्रेस का मेकअप करेगा। उसके नीचे जो हमारे सेकंड हीरो हीरोइन है, ठीक है, इनका करेगा भाई साहब सीनियर असिस्टेंट, ठीक है। और मैन कॉमेडियन वगैरह जो है उनका जूनियर असिस्टेंट करेगा। और जो बहुत सारी भीड़ है, मतलब इधर कुछ जिनका कोई इंपॉर्टेंट रोल नहीं होता है, छोटा मोटा रहता है, उनको ऑफिस बॉय करेगा मेकअप, ठीक है। तो ये था ऑफिस बॉय के बारे में, थोड़ा सा पढ़िएगा इस ऑफिस बॉय। आपको लग रहा हो भाई बॉय मतलब बच्चा, ठीक है, लड़का, लेकिन नहीं यार, he was in his early forties, मतलब बोल सकते हो चालीस से पचास साल की एज के बीच में इसकी एज थी, कोई बच्चा नहीं था भाई साहब, एक आदमी था, ठीक है। ऑफिस बॉय के नाम से ऐसे ही हंसी मजाक में लोग उसको बोला करते थे। सेकंड पॉइंट, वो जेमिनी स्टूडियो में आया था बहुत साल पहले इस आशा में कि भाई वो एक आगे चल के एक बड़ा स्टार एक्टर बन सकता है, या फिर टॉप स्क्रीन राइटर बन सकता है, या फिर डायरेक्टर भी बन सकता है, या फिर लिरिक्स राइटर भी बन जाएगा, ठीक है। और वो थोड़ा सा कभी भी था, थोड़ी सी स्टोरीज वगैरह, ठीक है, पोएट्रीज वगैरह लिख लेता था, ठीक है। तो भाई साहब वो जेमिनी स्टूडियो में आया था ये सोच के कि भाई चलो अभी हम छोटा मोटा काम कर लेते हैं यहाँ पर मेकअप डिपार्टमेंट में, उसके बाद भाई हम बड़े एक्टर बन जाएंगे यहाँ पर, ठीक है, या फिर नहीं बन पाए तो हम डायरेक्टर भी बन सकते हैं, लिरिक्स राइटर भी बन सकते हैं। But guys to be honest वो कुछ बन ही नहीं पाया, ऐसा सब सोच रहा था वो, ठीक है, लेकिन बन ही नहीं पाया, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट में क्या कहा जा रहा है कि ऑफिस बॉय देखो कुछ बन नहीं पाया वो, एक्चुअली वो वही मेकअप ही करता रह गया। एंड वो बहुत ज़्यादा गुस्सा रहता था, चिड़चिड़ा टाइप का रहता था, बोलता था कि भाई कोथा मंगलम सुब्बू ये जो है ना, इसकी वजह से मैं कुछ नहीं कर पाया ज़िंदगी में। कोठा मंगलम सुब्बू ये कौन है, आगे इनके बारे में हम पढ़ेंगे। लेकिन ऑफिस बॉय हमेशा इनसे जलता था, बोलता था इनकी वजह से मैं कुछ नहीं कर पाता, कितना मेरे अंदर टैलेंट है, ठीक है, मैं एक्टिंग अच्छी कर सकता हूँ, मैं ये कर सकता हूँ, वो कर सकता हूँ, लेकिन कुछ भी मैं अपनी कैरियर में अच्छा नहीं कर पाया, केवल यहीं पर मेकअप करते रह गया मैं because of कोठा मंगलम सुब्बू, ठीक है। अभी क्यों जलता था मैं आपको बताऊंगा, लेकिन गाइस यहाँ से एक लेसन आप जिंदगी का याद रख सकते हैं, वो ये कि यार देखो वो है ना, ये अपनी ज़िंदगी में कुछ कर नहीं पाया क्योंकि ये कोठा मंगलम सुब्बू को ही जिम्मेदार ठहराता रहता है, इनकी वजह से मैं कुछ नहीं कर पा रहा हूँ। गाइस आपको अगर ज़िंदगी में सफल होना है तो भाई कभी भी किसी दूसरे को दोष मत देना कि भाई मेरे पापा ने सपोर्ट नहीं किया इसलिए मैं नहीं कर पाया, मम्मी ने नहीं किया, ये भाई किसी को दोष मत देना, अपनी जिम्मेदारी खुद रखो, ठीक है, दूसरों को कभी गलत मत ठहराना, अदरवाइज पता ही है क्या होगा। अब गाइस कोठा मंगलम सुब्बू इनके बारे में हम थोड़ा सा पढ़ेंगे, इनका फोटो आप देख सकते हैं, ये है, ठीक है। तो was the number two at Gemini studio, Gemini studio में इनका दूसरे नंबर पे स्थान था, ठीक है। जैसे आपके स्कूल में भी होते हैं ना, सबसे ऊपर आपका डायरेक्टर है आपके स्कूल के जो, ठीक है, जो फाउंडर है स्कूल के, उसके नीचे हमारे प्रिंसिपल होते हैं, तो बोला जाता है ना कि भाई प्रिंसिपल नंबर टू है, ठीक है, दूसरा सबसे बड़ा पद है उनका, ठीक है। वैसे ही कोटा मंगलम सुब्बू का दूसरा पद था, ठीक है, नंबर टू बोला जाता था इनको जेमिनी स्टूडियो से, बहुत ऊपर थे, ठीक है। Second, in the matter of education, specially formal education, Subbu could not had an appreciable lead over our boy. मतलब वो ये ऑथर बताते हैं कि कोटा मंगलम सुब्बू हैं, मतलब इन्होंने फॉर्मल एजुकेशन ज़्यादा नहीं ली है, बहुत कम इनके पास फॉर्मल एजुकेशन है, है ना, इनसे ज़्यादा तो ऑफिस बॉय पढ़ा हुआ है, ठीक है। ये ऑफिस बॉय जो हम पढ़े थे ना, हमेशा बोलता रहता है कोटा मंगलम सुब्बू की वजह से मैं कुछ नहीं कर पा रहा हूँ, ये ज़्यादा पढ़ा हुआ है, ये ज़्यादा पढ़ाई लिखाई करी इसने as compare to Kothamangalam Subbu, ठीक है। बस उसके बावजूद ये इनको नंबर टू कहा जाता है जेमिनी स्टूडियो का, ठीक है, क्योंकि भाई इनके अंदर स्किल्स बहुत थी, बहुत होशियार थे, ठीक है, काम बहुत अच्छे से कर लेते थे, लोगों को लीड कर लेते थे भाई साहब, एक्टिंग कैसे करनी है, कैसे रोल प्ले करना है, भाई हर एक चीज़ समझ रहे हो, डायरेक्टर को भी डायरेक्ट कर सकते थे ये, ठीक है। सीधी बात है, ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं थे, लेकिन भाई होशियार बहुत थे, टैलेंटेड बहुत थे, ठीक है, इसलिए नंबर टू पे थे ये, ठीक है। और नेक्स्ट पॉइंट क्या है कि cheerful at all the time, हमेशा खुश रहते थे। इन्होंने मेहनत करी, उसका रिजल्ट नहीं मिला या फिर फेल हो गए, तब भी हमेशा चीयरफुल रहते थे, खुश मिजाज थे, ठीक है, कभी भी किसी को डांटना, फालतू में चिल्लाना ऐसा नहीं करते थे, हमेशा खुश रहते थे। आपको भी खुश रहना चाहिए गाइस, ठीक है, इनसे कुछ सीखो, ठीक है। एंड नेक्स्ट पॉइंट क्या है कि भाई साहब ये हमेशा अपना काम किसी और से कराते थे। देखो सिंपल सी बात है, अकेले ये कोई भी काम नहीं करते थे, ठीक है भाई, कोई भी काम है भाई तुम भी आ जाओ, आ जाओ साथ में करते हैं, अरे आ जाओ तुम भी आओ, ये तुम तुम कर लो, ये मैं कर लेता हूँ, तो हमेशा सबको साथ लेके काम करते थे, अकेला नहीं करते थे। लेकिन लॉयल थे भाई साहब, ईमानदारी से काम करते थे, सबको साथ लेके, ठीक है। और नेक्स्ट पॉइंट क्या है कि had a separate identity as a poet, मतलब ये पोइट भी थे, एक इनकी अलग आइडेंटिटी थी, ये पोइट भी थे। He was certainly capable of more complex and higher forms, ठीक है। देखो ऑथर बताते हैं कि कोठा मंगलम सुब्बू इनकी एक अलग आइडेंटिटी है as a poet, because because ये कॉम्प्लेक्स लैंग्वेज में पोएट्रीज वगैरह लिख सकते थे, लेकिन लिखते नहीं थे। क्यों? क्योंकि ये चाहते थे कि यार हमारी जो लैंग्वेज है, जो हम लिखना चाह रहे हैं वो सभी को समझ में आए, कॉम्प्लेक्स लैंग्वेज ना लिखें, ताकि भाई साहब देखो बहुत सारे लोग पढ़े लिखे नहीं होते तो वो नहीं समझ पाएंगे, ठीक है, इसलिए ये आसान वर्ड में ही लिखते थे। लेकिन इन, इनके अंदर टैलेंट था कि यार ये कॉम्प्लेक्स पोएट्रीज स्टोरीज लिख सकते थे, ठीक है, लेकिन लिखते नहीं थे, ठीक है। इस चैप्टर में नेक्स्ट हमें बताया गया लॉयर के बारे में, जो कि एक लीगल एडवाइजर था। कहाँ पर? ये स्टोरी डिपार्टमेंट में काम करता था, ठीक है। स्टोरी डिपार्टमेंट था किसका? जेमिनी स्टूडियो, जेमिनी स्टूडियो की ही बात हो रही है पूरे चैप्टर में, ठीक है। तो जेमिनी स्टूडियो में स्टोरी डिपार्टमेंट था, वहां पर एक लॉयर था, लीगल एडवाइजर इसको बोला जाता था, ठीक है, स्टोरी डिपार्टमेंट था, लेकिन इसको सब लोग इलीगल एडवाइजर बोलते थे, ठीक है, इलीगल एडवाइजर इसको सभी लोग बोलते थे, मतलब लीगल एडवाइजर लॉयर को इलीगल एडवाइजर सब लोग बोलते थे। अजीब लग रहा होगा क्यों, इसकी भी स्टोरी अभी आपको आगे। सो गाइस स्टोरी कुछ ऐसी है, इसको इलीगल एडवाइजर इसलिए बोला जाता था because एक बार एक शूट चल रहा था, वहां पर एक एक्ट्रेस थी, लीगल एडवाइजर भी खड़ा था और भी पूरी टीम थी। तो वहीं पर होता क्या है कि जो एक्ट्रेस होती है वो थोड़ी सी गुस्सा टाइप की होती है, मतलब एकदम गुस्सा आ जाता है उसको छोटी छोटी बात पे, ठीक है। तो डायरेक्टर के साथ उसकी बहस हो जाती है, एक एक्ट्रेस थी, एक लड़की थी, ठीक है, तो एक्टिंग कर रही थी, डायरेक्टर के साथ बहस हो गई। ये जो लॉयर है लीगल एडवाइजर, ये भी वहीं खड़ा था। तो भाई साहब वो जो एक्ट्रेस थी वो डायरेक्टर पे चिल्ला रही थी, गुस्सा हो रही थी, जो भी चीज़ हो, ठीक है। इस लॉयर ने जाके सामने कैमरा लगा के वो चीज़ रिकॉर्ड कर लिया, ठीक है। उसके बाद कहा अरे मैम मैम रुकिए एक मिनट, और उन्हीं को दिखा दिया कि देखो मैम आप ऐसे गुस्सा कर रही थी। भाई उस एक्ट्रेस ने जैसी वो वीडियो देखी बहुत तेज उसको गुस्सा आ गई। <laughs> ऐसे होता है ना, लोग बोलते भाई लड़कियां बड़ी क्यूट होती हैं यार, वो कैसे गुस्सा कर सकती हैं किसी पे, लेकिन जब उनको गुस्सा आता तब देखो कितनी तेज तेज चिल्लाती हैं, ठीक है। तो भाई साहब वही चीज़ है। तो उस एक्ट्रेस ने अपनी खुद की वीडियो देखी, भाई मैं ऐसा हूँ, ऐसे ही दिखती हूँ, ऐसा ऐसे मैं चिल्ला रही थी, भाई उसका दिमाग खराब हो जाता है और मतलब बहुत ज़्यादा डिमोटिवेट हो जाती है और वो अपना कैरियर ही छोड़ देती है एक्टिंग में, ठीक है। क्यों? लीगल एडवाइजर की वजह से भाई। <laughs> उसका वीडियो शूट करके उसको दिखा दिया कि देखो तुम कैसी दिखती हो गुस्सा करते टाइम, फलाना ढिकाना, ठीक है। तो उसने छोड़ दिया, इसीलिए इसको इलीगल एडवाइजर लोग बोलने लगे, ठीक है। और नेक्स्ट इसमें देखो, every other member of the department wore a kind of uniform, ठीक है। देखो देखो स्टोरी डिपार्टमेंट में, जेमिनी स्टूडियो में और जितने भी लोग काम करते थे, देखो खा खादी धोती पहनते थे, ठीक है, तो थोड़ी ओवर साइज हुआ करती थी। लेकिन ये लीगल एडवाइजर जो था ये एकदम पैंट पहनता था, टाई पहनता था, तो जो होता है ना लॉयर पहन के रखते एकदम कोट पैंट बढ़िया टाई लगा के, ये सबसे अलग था भाई साहब। बाकी सभी लोग खादी धोती पहन के आते थे, ठीक है, लेकिन ये एकदम मस्त कोट पैंट टाई लगा के आता था भाई साहब, लीगल एडवाइजर लॉयर था आखिर तो, ठीक है। तो इसमें थोड़ी सी अलग चीज़ थी। और ये जो लीगल एडवाइजर था इसकी सभी लोगों से बनती नहीं थी, देखो थोड़ा सा अलोन अकेला रहता था, हेल्पलेस था, ज़्यादा किसी की मदद वगैरह नहीं करता था, ठीक है, अपनी ही दुनिया में रहता था, बड़ा एटीट्यूड टाइप का था थोड़ा सा, होता ही भाई थोड़ा सा लॉयर्स के अंदर एटीट्यूड वगैरह। A neutral man in an assembly of Gandhites and Khadites, ठीक है। एनीवे मतलब और सभी लोग गांधी जी के फॉलोअर्स थे, उनको मानते थे, इसीलिए खादी धोती पहन के आते थे। लेकिन ये भाई साहब नहीं मानते थे ज़्यादा किसी को, ठीक है, अपने ही एटीट्यूड में रहते थे, ठीक है। और आगे बताया गया है इस चैप्टर में कि भाई साहब आगे चल के स्टोरी डिपार्टमेंट बंद हो जाता है, जिसमें कि ये लॉयर लीगल एडवाइजर काम करता था, क्योंकि भाई साहब वहाँ पे होता क्या था, क्योंकि वहाँ पे जो स्टोरीज वगैरह बनाई जा रही थी वो चल नहीं रही थी, इसलिए कंपनी को बहुत ज़्यादा लॉस हो रहा था, इसलिए स्टोरी डिपार्टमेंट को बंद कर दिया गया था। और, और ये जो लॉयर था लीगल एडवाइजर, इसकी नौकरी चली जाती है, ठीक है। पहली बार ऐसा हुआ होगा हिस्ट्री में कि यार किसी लॉयर की नौकरी गई हो, ठीक है, उसको घर जाना पड़ा हो, वो भी स्टोरी डिपार्टमेंट में, ठीक है। तो एट लास्ट इसकी नौकरी चली जाती है फिर, ठीक है। मैंने आपको बताया था कि ऑफिस बॉय कोठा मंगलम सुब्बू से जलता था, कहता था कि इनकी वजह से मेरे को सक्सेस नहीं मिली लाइफ में, ठीक है। तो ये जलता क्यों था उसका रीजन बता देता हूँ, क्योंकि ये जैसा कि आपको पता है कि कोठा मंगलम सुब्बू जो ये थे, ये ऑफिस बॉय से कम पढ़े लिखे थे, साथ में ये नंबर टू थे जेमिनी स्टूडियो के, ठीक है। तो जो बॉस थे जेमिनी स्टूडियो के, तो जो बॉस थे जेमिनी स्टूडियो से, ठीक है, उनके साथ ही रहते थे, मतलब जैसे कहते हैं ना कि यार चमचागिरी क्यों करते हो तुम उसकी, ठीक है, तुम उसके पीछे पीछे लगे रहते, इसलिए इसको जलते थे, because इसके पास भी थोड़ी सी ज़्यादा पावर थी भाई, नंबर टू था, ठीक है, बहुत स्मार्ट थे ये, बहुत ज़्यादा हेल्प करते थे भाई, डायरेक्टर को भी डायरेक्ट कर सकते थे, तो इसलिए ऐसे जलते थे भाई बाकी सभी लोग, टू बी ऑनेस्ट सच बात ये है, ठीक है। इसके अलावा गाइस थोड़ा सा और ऑफिस बॉय के बारे में बता देता हूँ। तो अपने इस चैप्टर के ऑथर है ना अशोका मित्रन, ठीक है, वो बताते कि ऑफिस बॉय था ना जो, वो उनके कैबिन में आ जाता था, ठीक है, जहाँ पे वही न्यूज़पेपर में क्लिपिंग्स काट के चिपकाना, ठीक है, काम कर देते, आ जाता था और बहुत पकाता था कि भाई मैं इसलिए जीवन में सफल नहीं हो पाया, मैं बहुत कुछ करना चाहता था। तो ऑथर ना उसकी बातों से बोर हो जाते थे। तो ऑथर चाहते थे कि ये जो ऑफिस बॉय है ना, ये क्या करता था, जब बहुत ज़्यादा भीड़ हुआ करती थी बाहर, ठीक है, उसका मेकअप करता था ये। तो ऑथर हमेशा ऑथर हमेशा चाहते थे कि क्राउड शूटिंग ज़्यादा ज़्यादा हो ताकि ये बिजी रहे थोड़ा सा ऑफिस बॉय और मेरे को ना पकाए। होता है ना भाई, अपने काम से मतलब रखा यार, परेशान करके रखा है अपनी बात को पूरे दिन, अपनी बात होता है ना हम लोगों के साथ, कोई बंदा अगर अपने बारे में बताता रहता है पूरे दिन, बोर हो जाते सुन सुन के। <laughs> तो फिर चाहते हैं यार अपना काम कर जाके यार, हे प्रभु थोड़ा सा क्राउड शूटिंग करा दे ताकि ये थोड़ा सा बिजी रहे ऑफिस बॉय, वरना हम मुझे पकाएगा। वैसे ही ऑथर बोलते हैं यार कि यही चाहता था कि क्राउड शूटिंग ज़्यादा ज़्यादा होता ताकि ऑफिस बॉय बिजी रहे और मुझे ना पकाए, ठीक है। तो लॉयर की बात भी यहाँ पे हो जाती है। उसके बाद आगे स्टोरी स्टार्ट होती है इस तरीके से। Gemini Studio was the favourite haunt of poets like S D S Yogiar, ठीक है, संगुई नाम पढ़ लेना आप, ठीक है, हंद्रीनाथ चट्टोपाध्याय, ओके, और कृष्णा शास्त्री। देखो गाइस होता क्या था, ये जेमिनी स्टूडियो था ना, ये फेवरेट मतलब सबसे अच्छा, सबसे पसंदीदा हॉन्ट, हॉन्ट मतलब होता है अड्डा, सुने होगे ना अड्डा, आप अपनी गर्लफ्रेंड को लेके जाते हो भाई, हाँ वहाँ कैफे पे मिलेंगे, साथ में चाय पियेंगे। वैसे ही हॉन्ट, ये फेवरेट हॉन्ट था पोइट्स का, ये सारे के सारे फेमस पोइट्स हैं, इनका नाम आप याद रख सकते हैं। इनका फेवरेट हॉन्ट था, यहीं पे आते थे भाई साहब। और यहाँ पे देखो excellent mess with supplied good coffee, मतलब पूरे दिन कभी भी जेमिनी स्टूडियो में आते हैं तो यहाँ पर एक अच्छा क्वालिटी का मैस था, ठीक है, दिन रात चौबीस घंटे, ठीक है, ट्वेंटी फोर आवर्स कभी भी आप वहाँ पे आओ, मस्त चाय मिलती थी, ठीक है, और बातें कर सकते हैं आराम से। जैसे होता है ना हम लोग कैफे पे जाते हैं चाय वगैरह पीने, एकदम मस्त अड्डा है हम लोगों का, वहीं दोस्त हम लोग सब लोग मिलते हैं। वैसे ही जेमिनी स्टूडियो हुआ करता था, तो वहाँ पर पोइट्स वगैरह अक्सर आते रहते थे चाय पीने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, those were days when Congress rule meant. उस समय कांग्रेस रूल चल रहा था, ठीक है, तो उस समय मिलना जुलना अलाउ नहीं था कि भाई बहुत सारे लोग एक साथ मिल जाएं, बातचीत करें, चाय पिएं, अलाउ नहीं था। तो यहाँ पर ये लोग आ जाते थे, तो इनके लिए यही बहुत बड़ी पार्टी हुआ करती थी, ठीक है यार। जैसे हम लोग कैफे पे जाते हैं नॉर्मली चाय पीने, ठीक है, दोस्तों को भी लगे साथ में, है ना, तो भाई उन्हीं की इनके लिए वही बहुत बड़ी पार्टी हुआ करती थी, because वहाँ पे मिलना जुलना अलाउ नहीं था, कांग्रेस रूल चल रहा था उस समय, ठीक है। बाकी हिस्ट्री पढ़ लेना क्यों चल रहा था वो सारी चीज़। Next, wore khadi and worshipped Gandhi ji, मतलब ये जितने भी पोइट्स हुआ करते थे ये खादी पहनते थे, ठीक है, खादी के कपड़े पहनते थे एंड गांधी जी को बहुत ज़्यादा मानते थे, गांधी जी को बहुत ज़्यादा मानते थे। लेकिन इसके बाद वो कोई भी पॉलिटिकल थॉट को मतलब सपोर्ट नहीं करते थे, अप्रिशिएट नहीं करते थे, पॉलिटिकल थॉट्स वगैरह को ज़्यादा सपोर्ट नहीं करते थे। जैसे कि naturally were all averse to the term communism. ये कम्युनिज्म वर्ड क्या होता है मैं आपको बताता हूँ अभी, कम्युनिज्म क्या वर्ड होता है। मतलब ये जो थे गांधी जी को फॉलो करते थे, भी पॉलिटिकल थॉट वगैरह होता था उसको सपोर्ट नहीं करते थे, ठीक है। जैसे कि कम्युनिज्म, ये कम्युनिज्म उस समय काफ़ी ज़्यादा फेमस हो रहा था, ठीक है। ये लोग इसको सपोर्ट नहीं करते थे, ठीक है, उसके अपोजिट बात करते थे, बिल्कुल इनको पसंद नहीं आता था, ठीक है। अब कम्युनिज्म होता क्या है मैं आपको थोड़ा सा बताता हूँ, ठीक है। कम्युनिज्म क्या होता है, बेसिकली एक पूरी की पूरी कम्युनिटी होती है, ठीक है, जितने भी रिसोर्सेज होते हैं सभी को कम्युनिटी ऑन करती है, ठीक है, सारे के सारे रिसोर्सेज, मैं आपको एग्जांपल देके बताऊंगा, ठीक है, ऑन करती है, सब लोग मिलजुल के काम करते हैं एंड नीड के अकॉर्डिंग जो भी रिसोर्सेज होते हैं उसमें जो भी प्रॉफिट निकलता है वो डिवाइड कर दिया जाता है, ठीक है, बांट दिया जाता है लोगों में, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए मान लो एक खेत होता है, ठीक है, जहाँ पे सब्जी वगैरह उगाते हैं, जो भी चीज़, ठीक है, एक पूरा खेत है। अभी कैसा होता है जैसे इंडिया में हमारा खेत है भाई, सारा प्रॉफिट हमारा होगा, ठीक है, हमारा खेत है तुम्हारा खेत है। बट कम्युनिज्म में क्या होता है कि भाई एक पूरा का पूरा खेत जो भी चीज़ है वो एक पूरी कम्युनिटी की होती है, ठीक है, उसमें सभी लोग मिलजुल के काम करते हैं, सभी लोग, मेरा तुम्हारा ऐसा कुछ नहीं होता, कम्युनिटी की होती पूरी, सब लोग मिलजुल के काम करते हैं, ठीक है, और एट लास्ट सारा का सारा जो भी प्रॉफिट निकलता है उससे वो सभी में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाता है, जो भी लोग साथ में काम करते हैं, ठीक है, जिसकी जितनी ज़रूरत होती है उसके हिसाब से उसको बांट दिया जाता है, इसको बोलते हैं कम्युनिज्म, ठीक है। तो ये काफ़ी ज़्यादा उस समय चलता था, लेकिन ये लोग उसको बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं करते थे, पोइट्स वगैरह, ठीक है। बेहतर बताते हैं ये कम्युनिज्म था जो ये फैल आता हर जगह, बातचीत वगैरह होती रहती थी इसके रिगार्डिंग, बट अभी जैमनी स्टूडियो में इसका कोई भी नामो निशान नहीं था, कोई भी बातचीत नहीं करता था, लेकिन लग रहा था कि भाई कहीं ना कहीं यहाँ पे भी ये कम्युनिज्म वगैरह ये सब आने वाला है भाई, सब बातें चीज ये बातचीत वगैरह सब कुछ यहाँ पे भी कुछ आने वाला है, लग रहा था ना भाई कि मुसीबत आने वाली है भाई, है ना, थोड़ा सा लगता है यार कुछ होने वाला है यार, और हो जाता है फिर वो, राइट। आगे देखो, ये पोइट्स वगैरह थे और भी बहुत सारे लोग थे उस समय जो मानते थे a communist was a godless man, ठीक है, मतलब जो कम्युनिस्ट लोग होते हैं, कम्युनिज्म को जो सपोर्ट करते हैं उनको कम्युनिस्ट बोला जा रहा है। कम्युनिस्ट जो लोग होते हैं गॉडलेस मैन होते हैं, भगवान वगैरह को नहीं मानते हैं, ठीक है, और प्यार मोहब्बत से नहीं रहते भाई, किसी किसी से भी ये प्यार नहीं करते, प्यार मोहब्बत से नहीं रहते हैं, ठीक है, किसी के लिए दया नहीं होती है, ठीक है, और चाहे तो ये अपने खुद के बच्चों को, अपने पेरेंट्स को भी मार सकते हैं अपने फ़ायदे के लिए अगर ज़रूरत पड़े, ठीक है, जबकि कोई नहीं मार सकता है, ऐसा मानते थे लोग, ठीक है। He was always out the cause and okay, और ये वायलेंस वगैरह भी काफ़ी ज़्यादा फैलाते हैं, ठीक है, मिलजुल के नहीं रहते हैं, ये सारी चीज़ उस समय लोग मानते थे, कम्युनिस्ट लोग ऐसे होते हैं। Such notions prevailed everywhere else in South India at that time. South India में लगभग हर जगह यही सारी बातें, कम्युनिस्ट लोग ऐसे होते हैं वैसे होते हैं, ठीक है, हुआ करती थी। बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा लोग ऐसे ही बोलते थे, कम्युनिस्ट लोग ऐसे होते हैं भाई, किसी की बात नहीं सुनते, है ना, बहुत बेकार टाइप के होते हैं, ऐसा बता दिया मैंने क्या क्या बोलते थे, ठीक है। गॉडलेस मैन होते हैं, मतलब भगवान वगैरह पे विश्वास नहीं करते बिल्कुल, ठीक है, प्यार मोहब्बत से नहीं रहते, और अपने पेरेंट्स अपने बच्चों तक को मार सकते हैं अपने फायदे के लिए, और वायलेंस वगैरह फैलाते हैं, ये सारी चीज़, ठीक है, ओके। तो फाइनली अब ये जो कम्युनिज्म वगैरह था ना, ये हर जगह फैला था, लेकिन जैमनी स्टूडियो में अभी एंटर नहीं हुआ था। तो फाइनली गाइस, जैसा मैंने कहा था कि ऑथर को लग रहा था कि जैमनी स्टूडियो में आने वाला है, और फाइनली लो भैया आ गया जैमनी स्टूडियो में भी। कैसे आया देखो, देखो Frank Buchman moral rearmament army M R A, ठीक है, एम आर ए के नाम से जानते हैं, इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ क्या था। देखो फ्रैंक बुचमन ये एक अंग्रेज थे, ब्रिटिशर्स थे, इनकी एक आर्मी थी मोरल री आर्मामेंट आर्मी, ठीक है ठीक है, ये एक बेसिकली पूरी की पूरी आर्मी थी, इनकी पूरी ग्रुप था, एक पूरा टीम था बोल सकते हो, राइट। इसमें कितने लोग थे? टू हंड्रेड पीपल्स थे, ठीक है। तो इसको एम आर ए के नाम से याद रखेंगे हम, M R A M R A बोलेंगे। एम आर ए मतलब मोरल री आर्मामेंट आर्मी, याद रखेंगे। किसकी थी ये पूरी की पूरी टीम? फ्रैंक बुचमन की, ठीक है, ध्यान रखेंगे। ओके, तो ये मद्रास में आए थे, मद्रास चेन्नई, वहीं जहाँ जेमिनी स्टूडियो था नाइनटीन फिफ्टी टू में, ठीक है। तो जेमिनी स्टूडियो में ये लोग रुके, उनका स्वागत किया गया, सारी चीज़, ठीक है। जेमिनी स्टूडियो बहुत अच्छा माना जाता था उस समय। तो भाई साहब फ्रैंक बुचमन की M R A moral rearmament army I, M R A, ठीक है, मद्रास में, कब? नाइनटीन फिफ्टी टू में, ठीक है। उसका स्वागत वगैरह किसने किया? जेमिनी स्टूडियो में, वहीं रुके, खाना खाया, सारी चीज़ हुई। ऑथर बताते someone called the group and group and international circus, मतलब लोग बोलते थे कि इंटरनेशनल सर्कस वगैरह हैं, लेकिन ऑथर कहते हैं कि भाई साहब ऐसा कुछ नहीं है यार, अच्छे तो ये लोग ट्रैपीज में भी नहीं है, तो जो सर्कस वगैरह करते हैं तो वहीं पर एक ट्रैपीज होता है, मैं आपको फोटो लगा के दिखा रहा हूँ इस तरीके का, ठीक है। ये लोग उसमें भी अच्छे नहीं है, एनिमल्स के लिए इनके लिए कोई प्यार ही नहीं है, केवल डिनर टेबल पर प्यार दिखता है, मतलब डिनर टेबल पर समझ रहे हो, ये लोग एनिमल्स वगैरह पे कोई दया वगैरह नहीं दिखाते हैं, ठीक है, कोई भी प्यार मोहब्बत नहीं है, एनिमल्स के साथ टाइम स्पेंड नहीं करते हैं। लेकिन हाँ, ये लोग ना होता है ना कि नॉन वेज होते हैं, वो जानवरों को खाते हैं, कहते हैं कि डिनर टेबल पर ही इन्हें जानवरों की केवल याद आती है, नॉन वेज है, ठीक है। तो कहते हैं यार कि ये लोग सर्कस वगैरह हैं, प्रोफेशनल लेवल के ऐसा लगता तो नहीं है, क्योंकि इन्हें ट्रैपीज करना भी नहीं आता, एनिमल्स के लिए कोई प्यार मोहब्बत कुछ है ही नहीं, ठीक है। डिनर टेबल पर केवल मुलाकात होती है इनकी एनिमल से, <laughs> ठीक है, ओके राइट। तो ये लोग जेमिनी स्टूडियो में रुके, डिनर वगैरह सब कुछ किया, और वहाँ मद्रास चेन्नई में अलग अलग जाके उन्होंने बहुत सारे प्लेस किए, बहुत सारे शोज किए, ठीक है। उसमें से इन्होंने बताया they presented two plays in a most professional way. इनके दो मोस्ट प्रोफेशनल मैनर में इन्होंने जो प्लेस किए उनके नाम याद रखेंगे आप। पहला ये है Jotham Belly and second the forgotten factor, ठीक है, याद रखेंगे। इनके जो फेमस थे दो ये रोल प्ले किए थे अलग अलग जगह जाके मद्रास में एक प्रोफेशनल मैनर में, ठीक है, नाम याद रखेंगे Jotham Belly and the forgotten factor, ठीक है। ये जो शोज वगैरह करते थे, ये प्लेज वगैरह करते थे, इसका जो मैसेज होता था बहुत सिंपल होता था। जैसे हम कोई कहानी सुनते हैं ना, एक छोटा सा मॉरल होता है कि भाई हमें अच्छे काम करने चाहिए, बुरे नहीं करने चाहिए, फलाना ठिकाना, ठीक है। तो इनके बहुत सिंपल मैसेज हुआ करता था। लेकिन इनके जो सेट्स वगैरह हुआ करते थे, सेट्स मतलब समझ रहे हो, जो बैकग्राउंड वगैरह होता है और एनवायरनमेंट वगैरह दिखाते हैं ना पूरी सीरियल्स में, सेट्स बोलते हैं उनको, एंड कॉस्ट्यूम्स, जो कपड़े वगैरह होते थे, ये भाई फर्स्ट रेट होते थे, बहुत मस्त होते थे, ठीक है। मैसेज बहुत सिंपल होता था। ऑथर कहना ये चाह रहे हैं कि इनके जो प्लेज वगैरह होते थे अलग अलग जगह जाके इन्होंने अपने शोज वगैरह किए, मैसेज सिंपल होता था, लेकिन जो इनके सेट्स होते थे, कॉस्ट्यूम्स होते थे, कपड़े वगैरह, भाई ये फर्स्ट रेट होते थे, बहुत अच्छे होते थे। बहुत जगह जाके प्लेज वगैरह किए, शोज वगैरह किए। तो भाई साहब होता क्या है कि Madras and Tamil drama community जो होती है वो इंप्रेस हो जाती है इन्हीं के एक सीन से। कौन सा होता है वो? A scene of sunrise and sunset. Sunrise and sunset को शो करने के लिए, ठीक है, ये जो प्ले करते थे, ठीक है, बैकग्राउंड वगैरह में लगा के वो सारी चीज, इससे Madras and Tamil drama community थी ना जो, भाई साहब इंप्रेस हो गई, ठीक है, बहुत अच्छे से करते थे। बेसिकली ये क्या करते थे, ये वाइट बैकग्राउंड की एक पर्दा लगा लेते थे और ट्यून प्ले करते थे, ठीक है, बांसुरी की, ठीक है। तो बस इस तरीके से ये सनराइज एंड सनसेट का जो सीन था वो दिखाते थे, ठीक है। तो ये बहुत अच्छा लगा। तो Madras and तमिल ड्रामा कम्युनिटी इनसे इम्प्रेस हो गई और वो भी इस तरीके से कॉपी करने लगे, है ना। आप एक चीज़ सीख सकते हैं, अगर कोई इंसान कोई अच्छे काम करता है, किसी के अंदर कोई स्किल है, आप भी उससे सीख सकते हो वो सारी चीज़, ठीक है। जैसे कि ये लोग आए थे एम आर ए, ठीक है, तो ये भाई साहब सनराइज एंड सनसेट का सीन बहुत अच्छे से करते थे। Madras and Tamil drama community ने भी इनसे वो सीन करना सीख लिया सीख लिया। ऐसे भी आपको भी भाई हर किसी से कुछ ना कुछ सीखना चाहिए जो अच्छी चीज़ है, ठीक है, गंदी चीज़ नहीं, अच्छी चीज़ सीखनी चाहिए। Alright, next, it was some years later, कुछ सालों बाद पता चलता है कि जो एम आर ए, ये जो आर्मी आई थी, ठीक है, ये किस लिए आई थी, was kind of counter movement to international communism. इससे कम्युनिज्म आ गया ना, मतलब ये लोग भी जो कम्युनिज्म होता था इसको बिल्कुल सपोर्ट नहीं करते थे, तो इसी के मूवमेंट में आए थे यार कि कम्युनिज्म को सपोर्ट ना किया जाए, इसलिए इतने सारे शोज वगैरह इन्होंने किए, ठीक है, ताकि लोगों तक मैसेज पहुंचे कि भाई कम्युनिज्म अच्छा नहीं है, फलाना ढिकाना, वो सारी चीज़, ठीक है। लेकिन जब इन्होंने रोल्स वगैरह प्ले किए, है ना, तब कुछ पता ही नहीं चला था भाई ये यहाँ पे क्यों ये प्ले कर रहे हैं, क्या करने आए, भाई पता नहीं चला वो, ठीक है। लेकिन बाद में कुछ दिनों बाद पता चला। तो ऑथर बताते हैं कि भाई साहब इनके जो ऑनर थे ना जेमिनी स्टूडियो के, मिस्टर वसन, ठीक है, ये उनके हाथों में चले गए, मतलब इनको फुद्दू बना दिया, ठीक है। बाद में पता लगा। तो सोच के देखो तुम्हारे घर पे कोई आता है तुम्हें पता होता है भाई ये क्यों आए हैं, क्या करने आए हैं, इनका पर्पस क्या है। बट भाई मिस्टर वसंत थे ना जो बॉस, उन्हें पता ही नहीं था ये क्या करने आए यहाँ पे एग्जैक्टली। मेन इनका पर्पस क्या था, जो इतने सारे इन्होंने यहाँ पर शोज वगैरह की क्या पर्पस था, वो बाद में पता चला यार कि काउंटर मूवमेंट था इंटरनेशनल कम्युनिज्म के अगेंस्ट, ठीक है, तो समझ जाओ, ठीक है। तो मिस्टर बसंत को ये चीज़ बाद में पता चली, पहले पता होनी चाहिए थी चीज़। ऑलराइट, ठीक है, तो एक तो यहाँ पर हो गया, ठीक है। कुछ महीनों बाद फिर से कॉल आता है जेमिनी स्टूडियो में कि भाई साहब एक और गेस्ट आ रहे हैं, ठीक है, उनको भी अपना पूरा कार्यक्रम वगैरह करना है, सो भाई रेडी रहो, ठीक है, तो welcome another visitor, ठीक है। अब भाई साहब कोई आने वाला है एकदम, ठीक है, एकदम से कॉल आता है तुम्हारे घर पे, भाई उछल कूद भाई कौन आ रहा कौन आ रहा हमें बताओ भाई, मामा आ रहे हैं, मौसी आ रही, कौन आ रहा है ना। तो ऐसे ही जेमिनी स्टूडियो में उथल पुथल मची, भाई कौन आ रहा कौन आ रहा। ने कहा कि एक पोइट आ रहे हैं इंग्लैंड से, ठीक है, तो ऐसा फैल गया भाई, किसी ने भाई तुम्हें पता ही नहीं कौन आ रहा, तो भाई सब लोग कह रहे हैं तो तुमने मान लिया कि भाई पोइट आ रहे हैं, ठीक है। तो भाई सब लोगों को लगा अच्छा पोइट आ रहे हैं। तो वहाँ पे जेमिनी स्टूडियो में बहुत सारे लोग काम करते थे, तो कुछ पढ़े लिखे थे, तो कुछ कम पढ़े लिखे थे, तो कुछ मीडियम पढ़े लिखे थे, ठीक है। तो भाई कुछ ही पोइट थे उस टाइम फेमस, जो लोग जानते थे, पढ़े लिखे थे वही जानते थे, लेकिन उनमें से कोई भी पोइट नहीं आ रहा था, ठीक है। मतलब तुम्हारे घर पे चार लोग हैं, चार लोग अनुमान लगा रहे भाई ये पोइट आ सकता है, वो पोइट आ सकता है इंग्लैंड से, लेकिन उनमें से एक भी नहीं आया, कोई जानता नहीं है उनको, ठीक है। तो समझ जाओ कौन आ रहा है, अभी बताऊंगा आगे, ठीक है। तो एग्जैक्टली वो पोइट था कौन जो जेमिनी स्टूडियो में आ रहा था? भाई कोई पोइट नहीं था, he is not a poet, he is an editor. वो एडिटर थे, पोइट नहीं थे, वो एडिटर थे, ठीक है। बाद में पता चला अच्छा एडिटर हैं, okay, that's why the boss is giving him a big reception, ठीक है। भाई साहब बहुत बड़ा बिग रिसेप्शन देने वाले हैं बॉस उनको, ठीक है। भाई साहब क्यों इतना ज़्यादा उनका स्वागत किया जा रहा है, एक रिसेप्शन रखा जा रहा है उनके लिए, क्यों? क्योंकि Basan was also the editor of the popular Tamil weekly Anand Vikatan. देखो जो बॉस थे ना जेमिनी स्टूडियो के, ठीक है, तो वो भी एडिटर थे, ठीक है, पॉपुलर तमिल वीकली आनंदा विकटानंद इसमें, ठीक है, तो वो भी फेमस थे। आप जैसे होता ना भाई साहब, हम भी यूट्यूबर, आप भी यूट्यूबर, अरे भाई यूट्यूबर ये तो हमारे दोस्त ही हैं भाई साहब, आ जाओ welcome welcome, साथ में वीडियो बनाएंगे, होता ना। तो ऐसे ही जब दो एडिटर मिलते हैं भाई साहब तो अलग ही लेवल की खुशी होती है, स्वागत किया जाता है, तो वही वहाँ पे हो रहा है, ठीक है। इनके बॉस भी एडिटर थे और जो आ रहे थे वो भी एडिटर थे, ना कि पोइट थे। ऑलराइट, तो भाई साहब उनका इंतजार सभी लोग कर रहे थे, एकदम चेयर्स वगैरह लगी हुई थी, माइक वगैरह सब कुछ, गर्मी का मौसम था, पंखा चल रहा था, तेज तेज हवा आ रही थी। तो भाई साहब एट लास्ट अराउंड लगभग दोपहर के चार बजे, जो ही जो देखो शुरुआत में इनमें बोला गया the poet, उसके बाद और the editor, मतलब वही बात की जा रही है कि the the poet, मतलब शुरुआत में तो उनको पोइट माना जा रहा था ना, तो पहले पोइट लिख दिया, उसके बाद और the editor arrived, ठीक है, पोइट समझो एडिटर समझो जो भी समझो, पहले पोइट समझा जा रहा था, फिर वो एडिटर निकले, वो आते हैं वहाँ पर, भाई साहब लंबे होते हैं, इंग्लिश बहुत ज़्यादा बोलते हैं, सीरियस होते हैं, ठीक है, और उनको कोई भी पहचान नहीं रहा होता है, अननोन होते हैं सभी के लिए, ठीक है। तो लगभग चार बजे एकदम से वही एडिटर आ गए जिनको पहले पोइट समझा रहा था, लाई लंबे थे, इंग्लिश बहुत ज़्यादा बोलते, सीरियस थे, और कोई उनको पहचानते ही नहीं था, जानते नहीं था, पहली बार देख रहे हैं, ठीक है। ऑलराइट, तो next the boss read out a long speech, जो भी बॉस थे उनका स्वागत किया गया पहले तो, आइए सर आइए सर बैठिए सर, उनके लिए उनके लिए अच्छी अच्छी बातें कहेंगी, जैसे आपके स्कूल में होता है कोई चीफ गेस्ट आता है तो भाई बोलते हैं ना अच्छी अच्छी बातें, आपका स्वागत है और फलाना ढिकाना बहुत सारी चीज़। तो वैसे ही बॉस ने उनका एक लंबी स्पीच दी, ठीक है, उनको खुश करने के लिए। ऑलराइट, ठीक है, पढ़ी जैसे जैसे भाई गर्मी है, गर्मी थी, पसीना बह रहा था, <laughs> ऑलराइट, तो उन्होंने ख़त्म करी जैसे जैसे स्पीक। उसके बाद आ, उसके बाद उनको इनवाइट भी किया, सर आप भी आप भी माइक में कुछ कहिए, ठीक है, वो उनको इनवाइट किया गया। उसके बाद वही जो एडिटर थे, पोइट थे, जो भी समझो, आके वो माइक में बोलते हैं, तो भाई साहब भाषण देना स्टार्ट करते हैं। होता है ना आपके आपके स्कूल में कोई चीफ गेस्ट आता है, फिर उनको इनवाइट किया जाता है, सर प्लीज़ सर आके आप दो शब्द कहिए, <laughs> होता है ना, बच्चे सुनने होते हैं, हाँ। उसके बाद वो आते हैं, बोलना स्टार्ट करते हैं। पहली चीज़ तो वो सब चीज़ इंग्लिश में बोल रहे होते हैं, उनकी एक भी बात किसी को समझ में नहीं आती है। No one knew what he was talking, वो क्या बात कर रहे हैं किसी को कोई समझ में नहीं आ रहा किसके बारे में बात कर रहे हैं। उनका एसेंट, एक एसेंट होता है ना, जैसे कि हम लोग इंडिया में बोलते हैं how are you, U S में जाओगे तो वो how are you नहीं बोलेंगे, वो कुछ ऐसे बोलेंगे how you, <laughs> तो समझ ही नहीं पाते बहुत। तो वो एसेंट होता है अलग अलग, ब्रिटिश एसेंट होता है और भी बहुत सारे होते हैं, ठीक है। तो उनका एसेंट समझ में नहीं आ रहा था इंग्लिश का, ठीक है। तो भाई वो क्या बोले, एक घंटे तक वो कंटिन्यूसली बोलते रहे, लेकिन किसी को कुछ समझ में नहीं आया क्या बोले। होता है स्कूल में भाई साहब इंग्लिश में पता नहीं क्या बोले, समझ में नहीं आया भाई, एक घंटा वेस्ट हो गया, दिमाग खराब हो गया, कुछ नहीं यार, टाइम वेस्ट कर दिया, <laughs> राइट। तो कुछ वैसा ही वहाँ पे हुआ, ठीक है। उसके बाद वो अपना भाषण खत्म करते हैं, उनको भी समझ में आ जाता है भाई किसी को कुछ समझ में नहीं आया यहाँ पे यार, हम मैं बस बोलता जा रहा, इन्हें कुछ समझ में नहीं आ रहा। होता है ना स्कूल में भी इंग्लिश कंटिन्यूसली कोई बोलता जा रहा बोलता जा रहा बोलता जा रहा, हमें समझ में नहीं आ रही, जो बोल रहा होता है उसको भी थोड़ा सा आइडिया लग जाता है, अरे यार मैं बस बोलता जा रहा, ये कुछ सुन ही नहीं रहे हैं, अप्रिशिएट ही नहीं कर रहे, राइट। तो कुछ वैसा ही था।
चैप्टर जो ऑथर हैं अशोका मित्रन, कहते हैं कि समझ में नहीं आया कि ये यहाँ पे क्या करने आए थे, ठीक है। ये इंग्लिश पोइट हैं, यहाँ पे ये क्या करने आए थे फिल्म स्टूडियो में, ठीक है, जहाँ पे तमिल फिल्म्स बनती हैं, ठीक है, और और यहाँ पे जितने भी लोग रहते हैं वो सब एकदम नॉर्मल हैं, ठीक है, वो हंसी मजाक के लिए सारी चीज़ देखते हैं, कोई भी इतना ज़्यादा सीरियस होकर नहीं देखता है, ठीक है, कोई भी शोज वगैरह यहाँ पर लोग इतना सीरियस होकर नहीं देखते हैं, पढ़े लिखे भी ज़्यादा नहीं है, इतनी इंग्लिश बोल रहे हैं ये समझ में नहीं आ रहा किसी को, ये एग्जैक्टली करने क्या आए थे, क्या इंग्लिश पोएट्री दिखाने आए थे अपनी, है ना, इंग्लिश पोएट्री लोगों को दिखाने आए थे कि भाई साहब हम बहुत बड़े इंग्लिश पोएट्री हैं, आप हमारी पोएट्स वगैरह पढ़ो ताकि हमें भी प्रॉफिट हो आपको भी प्रॉफिट हो, बट यहाँ तो किसी को समझ में नहीं आता था ये करने क्या आए थे एग्जैक्टली, समझ में नहीं आया। और सभी लोगों ने बोला, ठीक है, जो भी उसके फाउंडर थे, बॉस थे, कि भाई ऐसे लोगों को दोबारा प्लीज़ आप इन्वाइट मत करना जेमिनी स्टूडियो में, हमारा टाइम वेस्ट हो गया, एक घंटे को समझ में नहीं आया, प्लीज़ ऐसे लोगों को आगे से इग्नोर करना, हम नहीं सुन पाएंगे, ठीक है। लेकिन वो एग्जैक्टली करने क्या आए थे यहाँ पे, ये चीज़ अभी भी समझ में नहीं आई। His visit remained an unexplained mystery, ठीक है, ये रहस्य बना हुआ था कि एग्जैक्टली वो करने क्या आए थे, वो करने क्या आए थे आगे आपको पता लगेगा, ठीक है। तो भाई साहब वो चले जाते हैं, ठीक है, सब लोग अपने अपने घर। ओके नेक्स्ट, अब भाई साहब ऑथर जो हैं वो थोड़ा सा अपना ज्ञान देते हैं, कहते हैं कि the great prose writer of the world may not admit it. हो सकता है जो बड़े बड़े ग्रेट प्रोज राइटर्स हैं जो, ठीक है, पोइट्स हैं, ठीक है, वो इस बात को नहीं मानेंगे, लेकिन लेकिन मेरा जो विश्वास है वो बढ़ता जा रहा है दिन पे दिन, क्या कि prose writing is not and can not be true pursuit of a genius. मतलब जो पोइट्री लिखने की ये चीज़ होती है, ठीक है, कला होती है, ये आर्ट होती है, ये जरूरी नहीं है कि जीनियस लोगों के पास ही होती है, नहीं यार, जितने भी प्रोज राइटर्स होते हैं बड़े बड़े भाई, ये जीनियस नहीं होते हैं। सब एक अच्छे पोइट के अंदर क्या चीज़ें होनी चाहिए, तो ऑथर बता रहे हैं अपने अकॉर्डिंग, कहते हैं कि मेरे अकॉर्डिंग पेशेंस होना चाहिए, परसिस्टेंट होना चाहिए, ठीक है, मतलब क्या है कि भाई सब्र होना चाहिए। एक जो अच्छा एक अच्छा जो पोइट होता है मेरे ख्याल से उसके अंदर बहुत ज़्यादा पेशेंस होना चाहिए, सब्र होना चाहिए, प्लस परसिस्टेंट होना चाहिए, कंटिन्यूसली वो अपना काम करते जाए करते जाए करते जाए, और उसका जो हार्ट होता है ना काफ़ी ज़्यादा मजबूत होना चाहिए। मतलब कोई एक पोएट्री लिखी, कोई एक आर्टिकल लिखा और किसी एडिटर को भेजा, ठीक है, पब्लिश करने के लिए मैगजीन में, वहाँ से वो रिजेक्ट हो जाता है, तो फिर आगे वो दोबारा से लिखता है, ठीक है, वहाँ से भी रिजेक्ट होता है, फिर थर्ड बार लिखता है। तो ये सारी चीज़ एक अच्छे पोइट के अंदर होनी चाहिए, ऑथर बता रहे हैं अपने अकॉर्डिंग, ठीक है। तो यही सारी चीज़ इसमें थ्योरी में लिखी हुई है, ठीक है। Rejection itself don't mean thing to him, he at once sets about making a fresh copy of the long prose piece and send send it to another editor enclosing postage of return. मतलब वही चीज़ है कि जब भी वो किसी को भेजता है अपनी कोई भी चीज़ लिखी हुई चीज़, ठीक है, किसी एडिटर वगैरह को, तो साथ में रिटर्न के लिए भी बोल देता है कि भाई अगर पसंद ना आए तो रिटर्न कर देना, रिटर्न का एड्रेस भी डाल देता है, ठीक है। अगर रिटर्न होता है वो फिर दोबारा से लिखना स्टार्ट करता है, बट हार नहीं मानता है। तो ये कुछ ऑथर बताते हैं कि इस तरीके का होता है एक अच्छा पोइट। और आगे ऑथर थोड़ा सा बताते हैं कि अच्छा पोइट वो होता है मेरे ख्याल से, ठीक है, जो छोटी छोटी चीज़ों को भी पकड़ लेता है जो आम आदमी नहीं पकड़ पाता है। जैसे कि एक न्यूज़पेपर में कोई एक पेज है जिसको बहुत कम लोग पढ़ते हैं, किसी की निगाह भी नहीं आती, वहाँ पे भी अगर छोटा सा कोई एक एडवर्टाइजमेंट वगैरह कोई भी चीज़ ऐसी होती है जो आम आदमी नहीं देख पाता है, एक अच्छा पोइट देख लेता है। वो खुद की तारीफ कर रहे हैं किस तरीके से, देखो It was for people that Hindu, Hindu एक न्यूज़पेपर मैगजीन इसका नाम है, had published a tiny announcement, छोटा सा अनाउंसमेंट होता है एक significant corner of an unimportant, जो इंपॉर्टेंट पेज नहीं होता, जिसको कोई नहीं पढ़ता है, वहाँ पे अगर छोटा सा अनाउंसमेंट भी होता है उससे रिलेटेड, जिससे उसको कुछ प्रॉफिट हो सकता है, ठीक है, उसके बारे में होता है कुछ, ठीक है, तो एक अच्छा पोएट उसको तुरंत पकड़ लेता है, बाकी लोग नहीं देख पाते, एक अच्छा पोएट तुरंत देख लेता है। <laughs> बेसिकली उनने देख लेता। ये जो हिंदू है ना, दी हिंदू, इसमें एक एडवर्टाइजमेंट छपा था, अ शॉर्ट स्टोरी कॉन्टेस्ट था organised by the British periodical. Periodical मतलब समझते हो, जैसे न्यूज़पेपर में होता है ना, जैसे संडे के दिन जोक आते हैं, उसको पीरियोडिकल बोलते हैं, by the name the Encounter, ठीक है, ये एक मैगजीन है the encounter, ठीक है, इसी के लिए एक स्टोरी कॉन्टेस्ट कराया गया था, बहुत सारे लोग स्टोरी भेजे हैं, जिसकी सबसे अच्छी होगी उसको हायर कर लिया जाएगा, ठीक है, उसकी स्टोरी मैगजीन में आएगी, बस पैसे भी मिलेंगे, ठीक है। तो ये कॉन्टेस्ट था जो ये ब्रिटिश पीरियोडिकल करा रहा था, ठीक है, the encounter magazine के लिए। ऑलराइट, तो वही चीज़ ऑथर ने देख ली, तो भैया अपनी तारीफ कर दी, भाई भाई हमने कोई चीज़ देख ली कहते हैं, तो एक अच्छा आदमी ऐसा होता है जो ये चीज़ देख लेता है, तो वही अपनी तारीफ कर रहे हैं कि एक अच्छा पोएट वो होता है भाई साहब जो अनइम्पोर्टेंट पेज पे भी चीज़ ढूंढ लेता है। <laughs> ऑलराइट, तो बताते हैं कि जो दी एनकाउंटर की जो मैगजीन थी उस समय ज़्यादा फेमस नहीं थी, ज़्यादा लोग इसको नहीं जानते थे। तो अगर मैं अपनी स्टोरी वगैरह शेयर करता हूँ, ठीक है, यहाँ पर, तो हो सकता है कहीं मेरे पैसे आग ना लग जाएँ, ठीक है, बाद में कुछ रिप्लाई भी ना आए, थोड़ा सा रिसर्च कर लेते हैं। जैसे होता है ना भाई, कोई कंपनी होती है, हमने उसका कभी नाम नहीं सुना, ठीक है, और उसमें भाई साहब जॉब वगैरह का ऑफर आता है कुछ हमारे पास, तो हम रिसर्च करते हैं पूरी, भाई गूगल पे रिसर्च करेंगे, लोगों से पूछेंगे भाई इस कंपनी के बारे में सुना है कि ये ट्रस्टेड है क्या, हमें इसमें काम करना चाहिए, फलाना ढिकाना, तो वही चीज़ यहाँ पे ये कर रहे हैं, ठीक है। तो वो इस पीरियोडिकल के बारे में डिटेल लेने के लिए जाते हैं ब्रिटिश काउंसिल लाइब्रेरी, ठीक है, वहाँ पर बहुत सारी दी एनकाउंटर पड़ी हुई होती हैं, वेरियस डिग्री ऑफ फ्रेशनेस, मतलब कुछ बहुत पुरानी है ना, कुछ बहुत नई, कुछ ऐसी भी होती है जो किसी ने पढ़ी ही नहीं है, छुई तक नहीं है, राइट। और ये जो स्टोरी थी ना, ये भेजनी थी कहाँ पे, इंग्लैंड में। ये देखो देखो बात ऐसी है, आप चाहते हैं किसी मैगजीन में काम करना है ना, आपको स्टोरी भेजनी पड़ेगी, ठीक है, मान लो इंग्लैंड भेजनी पड़ेगी, ठीक है, इसमें वही लिखा है इंग्लैंड भेजनी थी उनको, तो भाई साहब उसके लिए पैसे लगेंगे ना, आप पोस्ट सेंड करोगे, क्या तुम ये चाहोगे कि तुम्हारे पैसे भी चले जाएं और वो वहाँ तक पहुंचे भी नहीं हो, कुछ रिप्लाई भी नहीं आए? तुम चाहोगे ना कि भाई अगर मेरे पैसे जा रहे हैं सेंड करने में तो यार अच्छी होनी चाहिए कंपनी, है ना, उस तक पहुंचे बाद रिप्लाई भी आए, तो रिसर्च करोगे ना पूरी। तो वही ब्रिटिश काउंसिल लाइब्रेरी जाते हैं और रिसर्च करते हैं इसके बारे में, पूरी डिटेल मिलती है। अब देखो आगे करेगा, When I read the editor's name, जब वो ब्रिटिश काउंसिल लाइब्रेरी जाते हैं, पूरी रिसर्च करते हैं, वहाँ पर जो मैगजीन वगैरह होती है एनकाउंटर, उसको पढ़ते हैं, पूरा देखते हैं, उसका पेजेस वगैरह कैसे क्या, वहीं पर उनको एडिटर का नाम दिखता है, ठीक है, और जैसे ही एडिटर का नाम वो पढ़ते हैं उनके दिल में घंटियाँ बजने लगती है, ठीक है, घंटियाँ बजने लगती हैं। ऐसे तुमने अपनी गर्लफ्रेंड को देखा, दिल में घंटियाँ बजने लगी <laughs> दिल में घंटियाँ बजने लगती हैं। क्यों बजने लगती हैं? Because it was the poet who had visited the Gemini Studios, Stephen Spender, जो जेमिनी स्टूडियो में आए थे ना, जिनकी बात किसी को समझ में नहीं आई थी, ऑथर को भी समझ भाई ये क्या करने आए थे, यहाँ पे इंग्लिश बोल के चले गए, कुछ समझ ही में नहीं आया, ठीक है। वो स्टीफन स्पेंडर थे। कौन थे वो? ठीक है, वो जो एडिटर थे, पहले बोला जाता पोइट थे, उनका नाम क्या था? स्टीफन स्पेंडर, ठीक है। तो इस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे, वही उस मैगजीन दी एनकाउंटर के ऑथर थे। तो इस चैप्टर के ऑथर हैं जो अशोका मित्रन, वही अपनी पूरी बात बता रही हैं। तो जैसे ही उन्होंने देखा एडिटर का नाम, उनके दिल में घंटियां बजने लगी, अरे ये तो वही है जो हमारे स्टूडियो में आए थे, जिन्होंने स्पीच दी थी, हमें कुछ समझ में नहीं आता क्या बोला था, ठीक है। तो भाई साहब एक रिलेशनशिप टाइप का होता ना, भाई साहब आप कहीं जॉब लेने जा रहे हो, पता चला अरे ये तो हमारी फैमिली के ही है यार, कुछ बेनिफिट हो सकता है यार, फिर तो जल्दी नौकरी लग जाएगी, इंटरव्यू में थोड़ा सा डील मिल जाएगी, समझ रहे हो क्या बोलना चाह रहा हूँ, राइट। तो ऐसा युवा भाई ये तो जाने पहचाने निकले, ठीक है, जहाँ पे वो भेजने वाले थे। Okay next, I felt like I had found a lost long lost brother, ठीक है, मतलब ऑथर बोलना चाह रहे हैं मेरे को ऐसा लगा कि भाई कोई बिछड़ा हुआ, कोई खोया हुआ मेरा भाई मिल गया हो, और भाई साहब मैं भी एक गाना गा रहा हूँ, जैसे भाई बिछड़े बिछड़े दोस्त मिल गए, बिछड़े भाई मिल गए, कहीं भी भाई खो गया था मिल गया, तो भाई साहब गाना गाने लगते हैं हम लोग इमोशनल टाइप का, ठीक है। तो ऑथर बोलते हैं ऐसे ही मैंने भी गाना गाते हुए, ठीक है, आ, वो जो लिफाफा था जिसमें पूरी स्टोरी थी उस पर एड्रेस लिखा और उसको सेंड कर दिया। अशोका मित्रन जी सोचते हैं कि जब स्टीफन स्पेंडर को भी मेरा ये लेटर मिलेगा, ठीक है, ये जो लेटर मिलेगा जिसमें पूरी स्टोरी लिख के भेजी है, तो भाई उन उन तो उनके अंदर भी ऐसी घंटियां बजेंगी दिल में, ठीक है, उनको भी लगेगा भाई यार ये तो वही है, ठीक है, because उनको जान पहचान हो गई थी ना। भाई आप कहीं काम करते हो किसी कंपनी में, वहाँ पे कोई गेस्ट आता है तो सभी हाथ मिलाते हैं, जान पहचान करते हैं ना, नेटवर्किंग, ठीक है, एक दूसरे को जानते हैं। तो भाई देखो जहाँ पे मैं लेटर सेंड करूँ स्टीफन स्पेंडर को, तो मेरे को ऑलरेडी जानते होंगे, तो भाई उनको भी ऐसा लगेगा अरे ये तो भाई साहब जानना पहचानना है, ठीक है, बस वही बोल रहे हैं, ओके। तो ऐसे उन्होंने सेंड कर दिया, ठीक है। उसके बाद अशोका मित्रन जी कहते हैं कि कुछ सालों बाद जेमिनी स्टूडियो मैंने छोड़ दिया था, ठीक है, वहाँ पे काम नहीं करता था। उस उसके बाद मेरे पास टाइम ही टाइम था, लेकिन पैसा ज़्यादा नहीं था। जैसे होते हैं ना जो लोग नौकरी करते हैं उनके पास पैसा होता है लेकिन टाइम नहीं होता है, और जिनके पास टाइम होता है उनके पास पैसा नहीं होता, नौकरी नहीं होती, राइट। तो वही बोलते हैं कि भाई साहब मैंने जॉब छोड़ चुका था, ठीक है, मेरे पास टाइम तो बहुत था क्योंकि अब कुछ काम ही नहीं था, लेकिन पैसे नहीं थे भाई साहब, ठीक है, तो वही बोल रहे हैं। तो उसके बाद होता क्या था भाई, कोई भी चीज़ मिलती थी सस्ते में तो उनकी तरफ अट्रैक्ट हो जाते थे वो, है ना। अब ऐसा क्यों बोल रहे हैं आगे पता चलेगा आपको। ऑन the footpath, footpath पे in the front of Madras Mount Road post office था ना जो, उसी के सामने जो फुटपाथ होता ना, फुटपाथ आपने देखा होगा भाई, वहाँ पे चीज़ें बिकती रहती हैं कुछ ना कुछ, ठीक है, वहीं पर ब्रांड न्यू बुक्स बिक रही थी, वो भी फिफ्टी पैसे में, ठीक है, इतने सस्ते में बिक रही थी, ओके। तो भाई साहब जैसा कि मैंने कहा था कि ऑथर उस टाइम थोड़ा गरीब हो गया था, पैसा नहीं था उसके पास ज़्यादा, तो कोई भी सस्ती चीज़ मिलती थी तो उसकी तरफ वो अट्रैक्ट हो जाता था, ठीक है, इतने सस्ते में किताब मिली वो उसकी तरफ अट्रैक्ट हो गया। यहाँ पे बिक रही थी वो किताब फुटपाथ पे, किसके सामने, Madras Mount Road post office, ठीक है। तो ऑथर उसकी तरफ अट्रैक्ट हो जाता है किताबों की तरफ, ठीक है। Actually they were copies of the same book, मतलब एक कॉपीज होती है ना, एक असली किताब होती है, एक नकली होती है, नकली मतलब वही कॉपी, ठीक है, ओरिजिनल नहीं होती है। And elegant paperback of American origin, American origin की वो किताब होती है, special low price student edition होती है। तो बताते हैं कि उसका कनेक्शन था fiftieth anniversary of the Russian revolution, Russian revolution anniversary थी फिफ्टीथ, सेलिब्रेट हो रही थी, उसका कनेक्शन था किस तरीके से था मैं बताता हूँ। एक्चुअली वो जो किताब बिक रही थी वहाँ पर, उसमें बेसिकली बताया गया था कि ये कम्युनिज्म जो होता है ये अच्छी चीज़ नहीं होती है, पहले हम लोगों ने भी ये चीज़ अप्लाई करी, उसके बाद बहुत बुरा लगा, बहुत नुकसान हुआ हमें, वो सारी चीज़ लिखी थी। देखो कम्युनिज्म जो था ना वो रशिया में फॉलो किया जाता था, ठीक है, और यू एस में नहीं किया जाता था। तो यू एस और रशिया में लड़ाई थी, तो यू एस वाले चाहते थे कि यार ये जो कम्युनिज्म ये जो कम्युनिज्म चल रहा ना वहाँ पर रशिया में बंद हो ही है, ठीक है, हम भी कम्युनिज्म को फॉलो नहीं करते, वो भी ना फॉलो करें, ठीक है। तो ये किताब उसी पे लिखी हुई थी, ठीक है, अभी किताब के बारे में आपको आगे पता लगेगा, ठीक है। तो इसीलिए वो सस्ते में बेच रहे थे ताकि ज़्यादा लोगों तक ये किताब पहुंचे, उनके माइंड सेट चेंज हो, वो सारी चीज़, ठीक है। आगे देखो, ऑथर पेड फिफ्टी पैसे, ऑथर फिफ्टी पैसे पे करता है और वो किताब खरीद लेता है, कॉपी होती है। उस किताब का नाम क्या होता है, the God that failed, the God that failed, ठीक है। अमेरिकन ओरिजिन की बुक होती है, ठीक है, और इसके सिक्स राइटर होते हैं, ठीक है, जिन्होंने अपनी पूरी जर्नी लिखी कि कैसे कम्युनिज्म को उन्होंने फॉलो किया। कम्युनिज्म क्या होता है, मैंने बोला था ना, एक कम्युनिटी होती है, सारे रिसोर्सेज वही ऑन करती है, सभी लोग मिलजुल के काम करते हैं और बाद बाद में जो भी प्रॉफिट होता है सभी को डिस्ट्रीब्यूट करते जाता है उनकी नीड्स के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो इस किताब, ये जो किताब था ना गॉड that failed, इसमें वही बताया गया था कि यू एस यू एस के लोगों ने कैसे कम्युनिज्म को फॉलो किया, उसके बाद बहुत बुरा रहा, डिस डिसइल्यूजनड, ठीक है, बाद में खत्म हो गया सब, क्योंकि ये बहुत रॉन्ग है, मतलब अच्छा नहीं है ऐसा बोला गया था उसमें, ठीक है। अब इसके राइटर कौन थे, सिक्स राइटर थे इसके, ये नाम पढ़ लेना आप, ठीक है। पर इसमें एक नाम खास है, वो है स्टीफन स्पेंडर, ये भी ऑथर थे उस किताब के। मतलब एक ऐसी किताब जो कि बोले कि कम्युनिज्म अच्छी चीज़ नहीं है, उसके राइटर स्टीफन स्पेंडर भी हैं साथ में। अच्छा, तो यहाँ पे एक और चीज़ पता चली कि वो वहाँ पर भाषण देने आए थे जो स्टीफन स्पेंडर, भाई क्यों आए थे हमें समझ ही में नहीं आई क्या इंग्लिश में बोले, वो किस लिए आए थे, अब ऑथर को यहाँ पे पता चलता है। उसके बाद जो भी ये रहस्य था कि स्टीफन स्पेंडर क्या करने आए थे जेमिनी स्टूडियो में, ठीक है, इंग्लिश में अपनी भाषण देके चले गए, समझ में नहीं आए क्या बोलने आए थे, ठीक है, क्या करने आए थे, अब ऑथर को वो चीज़ समझ में आ जाती है, बड़ा रहस्य खुल गया, क्या करने आए थे भाई साहब, यही मैसेज फैलाने आए थे कि कम्युनिज्म अच्छी चीज़ नहीं है। कैसे पता चल गया ऑथर को, जब उनकी किताब देखी the God that failed, जिसमें वही बताया कि कम्युनिज्म अच्छी चीज़ नहीं होती है, ठीक है, हमने फॉलो करी यू एस के अंदर, उसके बाद भाई साहब हमें अच्छा रिजल्ट नहीं मिला, फिर हमने उसको हटा दिया, बहुत निराश किया उसने मेरे को, ठीक है। तो भैया समझ जाते हो तो अच्छा इसलिए आए थे। साथ ही चैप्टर खत्म हो जाता है आपका, ठीक है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। बाकी कोई भी डाउट हो कुछ भी तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपका रिप्लाई जरूर करूंगा। एंड ऐसी वीडियो देखने के लिए आप harshit ki padhai चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन पर। चलिए इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ अगली वीडियो में। Till then take care, bye bye.